गृट मॉर्निंग इस्टुडेंट्स वी रीट चैप्टर नाइन अवर एन्वार्मेंट एन्वार्मेंट मींज हमारे जो चारो तरफ का जो वातावरन होता है जैसे हवा पानी मौसम इस सबसे मिलके हमारा जो चारो तरफ का बातावरन बनता है उसे हम कहते हैं एन्वार्मेंट everything that surrounds us natural or unnatural forms our environment हमारे चारो तरफ जितनी भी natural और unnatural जो थिंग्स होती है वो सब एन्वार्मेंट में आती है the earth we live on is a wonderful place आर्थ जिस पर हम रहते हैं यह बहुत एक wonderful place है मतलब बहुत ही आश्चर रेचनक है यहां पर बहुत अलग अलग तरह के things होते हैं living things होते हैं non living things होते हैं अलग different types के जो वहां पर plants होते हैं animals होते हैं बहुत ही अलग लग सीज़ें होती है इस आर्थ में इसलिए यह बहुत ही wonderful है it has so many kinds of living things like plants animals insects birds fish and human beings यहां पर अलग लग तरह के living things होती है जैसे plants animals जो living things होती है लीविंग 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 इसमें है plants animals और जो non living things होती है और जो non living things होती है उसमें है there are also several non living things like air water soil this called living things and this called non living things that is means plants and animals plants और animals humans यह सब जो है वो सजीव होते हैं मतलब जो सांस लेते हैं और छोड़ते हैं इसके अलब जो non living things वो होते हैं जो निर्जीव होते हैं जैसे हवा पानी मिट्टी यह न सांस लेते हैं न छोड़ते हैं तो non living things होते हैं फूट चेन अब आता है फूट चेन animals and plants depend on each other animals और जो plants है वो एक तूसरे पर निर्भर होते हैं जैसे animals जो है वो plants को खाते हैं और कुछ plants ऐसे होते हैं जो animals जिने खाते हैं जैसे Gods eat plants as well as vegetables जो God होती है वो plants को खाती है जैसे सबजिया भी खाती है और वह प्लांट्स को भीखाती हैं। मतलब लायन तो गॉट को खाते हैं और बॉट जो होते हैं एक दूस्रे पर निर्बर होते हैं। Thus a chain exists in nature for obtaining food which we call a food chain. यह जो आपस में एक दुसरे पर निर्बर होते हैं, plants और animals तो इसलिए हम इसे कहते हैं food chain. खाने के लिए एक दुसरे पर यह निर्बर होते हैं. Next is food producers. Green plants are the only living things that produce their own food. Green plants जोते हैं, सिर्फ वो अपने लिए खाना स्वेम बनाते हैं, वो किसी और का खाना नहीं खाते. To do this, they need soil, water, minerals, air and sunlight. इसके लिए उन्हें soil की, water की, air की और sunlight, minerals, इन सब की जरुवत पड़ती हैं. All other living things use the food made by plants directly or indirectly. यह जो other living things जो होती हैं, all other living things use the food made by plants. जो दूसरे जो होते हैं, वो directly, वो जो plants जो बोजन मनाते हैं, उसे directly और indirectly खाते हैं. What will happen if a link in a food chain is broken? क्या होगा अगर यह जो food chain है, वो टूट जाएगी. In a field, the plants make seeds. Mice eat these seeds. जो खेतों में जो छो-टोटी पौदे होते हैं, उनके जो बीज हैं, वो चूहे खा जाते हैं. तो तो में बहुत से चुहे होते हैं वो जो बीजों को खा जाते हैं तो ओल्स यट था माइज, what would happen to the माइज if all the ओल्स डाए और जो ओल्स होते हैं वो उन चूहों को खा जाते हैं तो यह कह रहा है कि अगर सारे उल्लू मर गए तो फिर क्या होगा फिर क्या होगा अगर सारे उल्लू मर गए तो फिर उन चूहों को कौन खाएगा पिर चूहों की जो संख्या वो बहुत बढ़ जाएगी और वो हमारी सारी फस्तलों को खराब कर देंगे नेक्स्ट है balance of nature अब इसमें यह कह रहा है balance of nature nature में balance का होना बहुत जरूरी होता है the living and non-living things on the earth are carefully balanced earth में जो living things और जो non-living things है उनमें आपस में एक balance होना चाहिए some actions of human beings disturb this delicate balance of nature हमारे जो कुछ ऐसे काम होते हैं हम बानाव जीवन के कुछ ऐसे काम जिनसे जो nature में जो balance है वो बुलकुल बिगड़ गया है for example harmful insects and rats eat up grain harmful insects and rats जो यह कीड़े मोकोड़े होते हैं और जो चूहे होते हैं यह हमारा बहुत सा अनाच खा जाते हैं this means that there is less food for human beings इसलिए जो हमारे यहां पर वो खाने की बहुत कमी हो जाती है to prevent these harmful chemicals or pesticides are sprayed on plants and stored grains इन्हें बचाने के लिए हमारे खेतों में फस्तनों पर chemicals वाले जो दवायां हैं वो डाले जाती हैं जिसे हम फस्तनों को खराब होने से बचा सकें these poisons kill the insects and rats यह जो poison होता है chemicals में वो उनसे चूहे केड़े मकोड़े यह सब मर जाते हैं at first the insects and rats die because of the chemicals gradually its effect on them decreases and their numbers increase again थोड़े समय के लिए तो यह सब मर जाते हैं लेकिन थोड़े समय के बाद यह लोग वापिस बढ़ जाते हैं थोड़े समय बाद वापिस आ जाते हैं यह तो फिर then we use more and stronger pesticides to kill them फिर हमें बहुत strong वाले जो chemical जो होते हैं वो डालने पड़ती है फसलों में the birds that eat these insects or rats are also affected पक्षी जो होते हैं जो birds होते हैं वो इन insects को खा जाते हैं they may die from eating the poison insects or rats और वो पक्षी भी मर जाते हैं क्योंकि इन चूहों में कीड़े मकोड़ों में जो दवाई होती हैं इसलिए उस दवाई वाले खाने से वो भी मर जाते हैं और they may starve because there is not enough food for them to eat और उनके मरने का एक करण और होता है वो गुक से भी मर जाते हैं क्योंकि उनके खाने के लिए हमारे पास परियापत भोजन नहीं हो पाता है another way in which woman being upset the balance of nature is when the clear forest to get land for farming एक दूसरा कारण हमारे यहां पर यह भी है जो नेचर का जो बैलेंस इसलिए भी बिगड़ रहा है तो कि जो हमारे फॉरेस्ट हैं वो कम होते जा रहे हैं फॉरेस्ट को लोग जो जंगल होते हैं उनको काटते जा रहे हैं और जो भूमी होती है जो क्रशी की जो भूमी है उसमें convert कर रहे हैं many kinds of plants animals birds and insects that live in the forest die जंगलों में बहुत सारे जानवर रहते हैं लगता रहे के different types के जो plants होते हैं animals होते हैं birds होते हैं वो सब जंगलों में रहते हैं और जब जंगलों को कार देंगे तो फिर वो लोग कहां रहेंगे इसलिए वो बहुत से संख्या में मर रहे हैं they have no suitable environment left to live in उनके लिए रहने के लिए कोई भी अच्छी जगे नहीं हैं इसलिए वो सब मर रहे हैं factors responsible for pollution अब हम यहां देखेंगे कि कौन कौन से factors हैं जो pollution के लिए responsible हैं मतलब किन-किन कारणों से हमारे यह pollution होता है over the years human activities have made several ample changes to the environment बहुत सालों से हमारे यहां पे कुछ ऐसे activities होती हैं जिनसे हमारे जो environment में वो pollution बढ़ता ही जा रहा है many of these actions pollute the air and water which are so essential for living things इन कारणों में इन ऐसे कारणों से हमारा जो पानी है हवा एयर और water यह सब जो हैं बिल्कुल pollute होते जा रहे हैं और जो कि हमारे जीवन के लिए बहुत जरूरी है air और water दोनों ही हमारे लिए बहुत जरूरी है in your class talk about how the following cause pollution अब हम इन जो कारणों है pollution के जो कारण उनके बारे में discuss करेंगे smoke from the chimneys of factories आजकल जो factories होती हैं इतनी जादा factories होती हैं और उनमें जो chimneys से दुआ निकलता है उससे air pollution बहुत जादा होता है smoking buses and lorries running on diesel बसों से निकलने माला दुआ है और जो lorries जो गाड़ियां होती है उनमें जो diesel होता है उससे जो pollution होता है तो इन सबसे air जो है बिल्कुल pollute हो जाती है leaking pipes carrying household wastes से वेज और जो घरों में जो pipes लगेवे होते हैं जो wastage वाले pipes जो होते हैं उनमें leakage वाकर हो जाता है तो उससे भी pollution बढ़ जाता है large quantities of plastic bags littering in open spaces इसके अलावा हम जो plastic के जो bags होते हैं उसे open place में फेट देते हैं उनसे भी pollution जो होता है environment में बहुत बढ़ जाता है next is waste water from chemical factories being poured into rivers हम जो गंदा पानी होता है उसे हम नदियों में चला जाता है घरों से निकलने वाला गंदा पानी जो होता है जो पानी road पे होता है जो पानी जो खेतों में इन में गंदा पानी जो होता है वो सारा पानी नदियों में चला जाता है और इससे हमारा जो water है वो पूरा pollute हो जाता है water pollution होता है some forms of life are gone forever और इन pollution के कारण हमारे यहां पर बहुत सी जो जातियां हैं वो बिलकुल खतम हो गई they have become extinct and cannot be brought back और वो बिलकुल खतम हो गई और अब वापिस नहीं आएगी you would have read about attempts to protect the peacock, the deer and the lion so that they too do not become extinct हमने peacock, deer और lion इन सब को देखा है इन सब के बारे में सुना है हमें उन्हें बचाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए क्योंकि अगर यह जातियां भी अगर हमारे यहां खतम हो गई तो फिर यह वापिस नहीं आएगी if we look after or concern what is left we may be able to stop further damage अगर हम इनकी देखरे करेंगे अगर हम इनका पूरा pollution का पूरा ध्यान रखेंगे तो हम इन्हें नष्ट होने से बचा सकते हैं we must reduce the quantity of materials that we use for example every piece of paper that we save will mean that pure trees are cut down to make paper हमें material को बहुत ही ध्यान से यूज़ करना चाहिए हमें किसी भी चीज़ को waste नहीं करना चाहिए जैसे जो paper हम use करते हैं वो paper भी हमें कहां से मिलता है trees से तो हम जितने trees काटेंगे उतना ही हमारा जो pollution है वो बढ़ता जाएगा क्योंकि trees को होना हमारे environment के लिए बहुत ज़रूरी होता है इसलिए हमें एक एक paper को बचाना चाहिए जिससे की हमारे जो पेड़ है वो कम कटे और हमारा जो pollution है वो कम हो cut down to make paper some materials like paper, glass and metal can be reused and recycled कुछ चो material होते हैं like paper हुआ, glass हुआ, metal हुआ इन सब को recycle हम कर सकते हैं बहुत इन सब का हम एक बार यूज होने के बाद दुबारा उपयोग कर सकते हैं इसे ही कहते हैं recycle आज हमने इस lesson के बारे में environment के बारे में पढ़ा हैं अब आप सब लोग इस lesson का वीडियो अच्छे से समझें और इस lesson को अच्छे से read करें next class में discuss करेंगे thank you